So hello everyone, this is Ankit, welcome back to my channel. Coast guard के लिए क्लासेस स्टार्ट करने वाला हूँ, तो उससे पहले सारी चीज़ें आपको क्लियर होनी चाहिए। देखिए, कमेंट बॉक्स खाली पड़ा है, जितने भी क्वेश्चन हैं आपके कोस्ट गार्ड से रिलेटेड सारे आप पूछ सकते हो, मैं सभी के जवाब आपको दूंगा। कमेंट में नहीं दूंगा तो वीडियो के थ्रू मैं आपको ज़रूर सारे जवाब दूंगा। यहाँ नहीं दूंगा तो Telegram पे दे दूंगा। तो Telegram जिसने नहीं ज्वाइन करा, डिस्क्रिप्शन पे लिंक मिलेगी, ज़रूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि ग्रुप सी की वैकेंसी आई है, उसका भी फॉर्म मैंने फिलअप करवा दिया है, तो उससे रिलेटेड जो भी अपडेट्स होंगे वो Telegram पर मैं सेंड कर दूँगा, आपको बता दिया करूँगा। सो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कोस्ट गार्ड, नाविक, डीबी डोमेस्टिक ब्रांच, इसके अलावा आपका जीडी जनरल ड्यूटी और यांत्रिक का जो सिलेक्शन प्रोसीजर है उसका जो स्टेज वन है उसके बारे में। इसका जो सिलेक्शन प्रोसीजर वो चार स्टेज में कंप्लीट होता है। लास्ट जब वैकेंसी आई थी तो मैंने चारों स्टेज की वीडियो बनाई थी। अगर आप में से किसी को भी वो वीडियो देखनी है तो डिस्क्रिप्शन पे आपको उस वीडियो की लिंक मिल जाएगी, जाके देख लेना। ठीक है, यहाँ पे मैं सिर्फ और सिर्फ स्टेज वन की बात करने वाला हूँ, क्योंकि अभी आपका जो पूरा फोकस होना चाहिए वो स्टेज वन पे होना चाहिए। आपका जो स्टेज वन है वो सितंबर में होने वाला है। ऑनलाइन आपका जो रिटन एग्जाम है वो आपका लिया जाएगा। सो इससे रिलेटेड जितने भी आपके क्वेश्चन बनते हैं सारे इस वीडियो में क्लियर होने वाला है। जैसे कि आपका जो रिटन टेस्ट है उसमें कितने क्वेश्चन आएंगे, किस किस सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चन आएंगे, कितना टाइम मिलेगा, नंबर कितने मिलेंगे, निगेटिव मार्किंग होगी कि नहीं होगी, पासिंग मार्क्स क्या है, कट ऑफ क्या है, सिलेबस क्या रहेगा, सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। सो वीडियो पे बने रहना होगा आपको। अगर ये वीडियो आप स्किप करके जाते हो सो ये आपकी गलती है, मेरा काम है बताना, और अगर आप स्किप कर देते हो तो ये आपकी गलती है। सो वीडियो छोड़ के मत जाना, सारी चीज़ें देखो। कोस्ट गार्ड का एग्ज़ाम जो सितंबर में है उसके लिए परीक्षा app पे फिर से नई और लेटेस्ट टेस्ट सीरीज आपके लिए लॉन्च कर दी गई सितंबर स्पेशल। सो परीक्षा app अगर आपने आप नए कैंडिडेट हो, परीक्षा app Download नहीं करी है तो डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगी, Download करो। नंबर डाल के स्टार करना, डिफरेंस सेक्शन सेलेक्ट करना। टेस्ट वाले सेक्शन पे आपको कोस्ट गार्ड जीडी और डीबी के लिए सितंबर स्पेशल टेस्ट सीरीज मिल जाएंगी, इनको जाके परचेज़ करो। जब आप परचेज़ करोगे, पेमेंट करोगे तो वहाँ पे कोड का ऑप्शन आएगा, INDIANV50, ये कोड डाल देना, आपको सीधा पचास परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। सो परीक्षा app हर बार आप एग्जाम के लिए आपकी अपडेटेड नई टेस्ट सीरीज लाता है, सो जाके इनको परचेज़ करो। परीक्षा app के लिंक और कोड दोनों मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, एक बार चेक कर लेना। सबसे पहले यहाँ पे डोमेस्टिक ब्रांच की अगर बात करें, सो सिलेक्शन प्रोसीजर मैंने आपको बताया चार स्टेज में होता है। तो पहला जो स्टेज है यहाँ, पहले स्टेज में यहाँ पे जो रिटन टेस्ट होगा उसमें आपको सेक्शन वन मिलेगा। अब यहाँ पे सेक्शन फर्स्ट क्यों लिखा गया? अब डायरेक्टली अगर सिर्फ एक, अब सिंपल सी बात है यार, कोई भी पेपर है उसमें अगर एक ही सेक्शन है तो उसको सेक्शन वन लिखने की ज़रूरत क्या है? अगर दो सेक्शन होते तब लिखा जाता है सेक्शन वन सेक्शन दो, है ना। तो यहाँ पे सेक्शन वन इसलिए लिखा गया है क्योंकि ये जो सेक्शन वन है ये आपको हर जगह मिलेगा, मतलब जीडी में भी आपको मिलेगा और यांत्रिक की तीनों पोस्ट में भी आपको ये मिलेगा, इसलिए इसका नाम सेक्शन वन दे दिया गया। सो ऑब्वियस सी बात है, आपके जो एग्जाम में डीबी के एग्जाम में सेक्शन फर्स्ट आपको मिलेगा, जिसके लिए पासिंग मार्क्स तीस नंबर है और सत्ताईस नंबर अगर आप S C S T category से हो।
अब इस सेक्शन फर्स्ट में होगा क्या, डिटेल ऑफ एग्जामिनेशन है। यहाँ पे आपको 45 मिनट का टाइम मिलेगा, जिसके लिए आपको जो 60 क्वेश्चन दिए जाएंगे। 45 मिनट में आपको 60 क्वेश्चन दिए जाएंगे जो कि आपको करने होंगे, और इसके लिए जो नंबर आपको दिए जाएंगे वो 60 नंबर, मतलब एक नंबर का आपका एक क्वेश्चन होगा। अब ये जो 60 क्वेश्चन होंगे आपके, इसमें मैथ के 20 क्वेश्चन होंगे, ये मैथ आपकी नॉन टेक्निकल होगी। साइंस के 10 क्वेश्चन होंगे, इंग्लिश के आपके 15 क्वेश्चन होंगे, रीजनिंग के आपके 10 क्वेश्चन होंगे, इसके अलावा जीके से आपके 5 क्वेश्चन होंगे। पासिंग मार्क्स मैंने आपको बता दिया 30, और एस सी एस टी कैटेगरी से हो तो 27। जो सिलेबस होगा आपका टेंथ बेस सिलेबस होगा। बस यही है आपका डीबी का स्टेज वन, यही आपको पेपर मिलेगा। इतना सारा चीज़ें आपको मिलेंगी। जो आपका पेपर होगा वो ऑब्जेक्टिव टाइप होगा और कोई भी निगेटिव मार्किंग आपका नहीं होगा। इसके अलावा एक क्वेश्चन और बनता है कि ये जो पेपर है आपका किस लैंग्वेज में होगा। सो यहाँ पे दिया नहीं हुआ है, लेकिन जो आपका पेपर है हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में होगा। आप किसी भी लैंग्वेज में तैयारी कर सकते हो, इस पेपर को अटेम्प्ट कर सकते हो। यहाँ पे एक कन्फ्यूज़न ये क्रिएट होती है कि पासिंग मार्क्स यहाँ पे तीस नंबर है, तो आप क्या आपको तीस नंबर के लिए तैयारी करनी चाहिए? नहीं, ये पासिंग मार्क्स है सिर्फ आपको बताने के लिए कि आप पास हो गए हो। अगर आपको ये एग्ज़ाम क्लियर करना है, स्टेज सेकेंड में जाना है, तो इंडियन कोस्ट गार्ड एक कट ऑफ डिसाइड करता है। मान लो यहाँ पे जो कट ऑफ है वो आपकी आ गई चालीस नंबर, ठीक है, चालीस नंबर आपकी कट ऑफ आ गई और आप अगर तीस लाए हो तो आप पास तो हो, लेकिन स्टेज सेकेंड के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाओगे। जब आपके चालीस नंबर या फिर उससे ज़्यादा होंगे तभी क्वालिफाई कर पाओगे, समझ गए। तो यहाँ पे आपको टारगेट करना है कि पैंतालीस मिनट में कम से कम आप पैंतालीस प्लस क्वेश्चन के आंसर दो और सही दे के आओ। क्लियर। नेक्स्ट है आपका जीडी। जीडी का जो पेपर है दो सेक्शन में डिवाइड होगा, एक सेक्शन फर्स्ट और सेकेंड। सो मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि जो सेक्शन फर्स्ट है वो आपका सब में रहेगा। सो जो सेक्शन फर्स्ट है वो आपका डीबी वाला सेम टू सेम रहेगा। और जीडी अगर आपको निकालना है तो सारा खेल है आपका सेक्शन सेकंड का। पासिंग मार्क्स यहाँ पे दी हुई है पचास number, S C S T category से हो तो आपके यहाँ पे चवालीस नंबर। यहाँ पे सेक्शनल भी आपको पास होना होगा। सेक्शन फर्स्ट में भी आपको तीस नंबर लाने होंगे और सेक्शन सेकेंड में भी आपको बीस नंबर लाने होंगे। इसके बाद आपके पचास नंबर से ज़्यादा होंगे तो भी तो आप पास हो, ठीक है। यहाँ पे जो सेक्शन फर्स्ट है मैंने आपको पूरा सिलेबस दिखा दिया, वही सेम टू सेम रहेगा जो आपकी डीबी का है। क्लियर। अब सारा खेल यहाँ पे सेक्शन सेकंड का अगर आपको जीडी निकालना है तो जीडी में जाने के लिए यहाँ पे आपको देखो तीस मिनट दिए जाएंगे और पचास यहाँ पे मार्क्स के पचास क्वेश्चन यहाँ पे दिए जाएंगे, जिसमें मैथ के पच्चीस क्वेश्चन होंगे, फिजिक्स के पच्चीस क्वेश्चन होंगे। जो आपकी जो सेक्शनल कट जो पासिंग मार्क्स है वो आपके बीस नंबर है और सेक्शन फर्स्ट के लिए तीस नंबर। जो सिलेबस होगा आपके वो ट्वेल्थ बेस पे होगा। सारा खेल यहीं पे है। अब यहाँ पे सेक्शन वाइज यहाँ पे क्यों डिवाइड किया गया, यहाँ पे दो सेक्शन यहाँ पे क्यों दिए गए हैं, क्योंकि जो पहला सेक्शन है वहाँ पे यहाँ पे आपको कितना दिया जा रहा है पैंतालीस मिनट। तो अगर आप जीडी के लिए अप्लाई किए हो, आप सेक्शन फर्स्ट फटाक से आप तीस मिनट में कर लेते हो, बचा आपके पास पंद्रह मिनट ये और तीस मिनट ये, तो पैंतालीस मिनट आपके पास बचा ये करने के लिए आप कर लोगे। लेकिन ऐसा नहीं है, आपको सिर्फ 45 मिनट ही दिए जाएंगे सेक्शन फर्स्ट के लिए। आप 30 मिनट में आप अपना एग्जाम कर लोगे, लेकिन जो सेक्शन सेकेंड है वो आपको ओपन ही नहीं होगा जब तक आपके 45 मिनट आपके ख़त्म नहीं हो जाएंगे। सो ये 45 मिनट आपके ख़त्म होने के बाद आपका सेक्शन सेकेंड ओपन होगा, जिसके लिए आपको 30 मिनट मिलेंगे और 30 मिनट में आपको 50 क्वेश्चन करने हैं, जिसमें मैथ के 25 होंगे और फिजिक्स के 25 होंगे, जो कि आपके ट्वेल्थ लेवल के होंगे। तो ये होता है आपका challenging section, section second. So इसके लिए आपको बहुत प्रैक्टिस करनी होगी। ऑनलाइन प्रैक्टिस करो, आप देखो कि आप कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाते हो 30 मिनट में। 30 मिनट में आप अभी अब अगर ऑनलाइन टेस्ट लगाओगे जाके परीक्षा ऐप पे, तो बताओ मुझे, डिस्क्रिप्शन पे आपको इंस्टाग्राम की लिंक मिलेगी, परीक्षा ऐप पे टेस्ट सीरीज लगाओ जाके और सेक्शन सेकेंड में आप अटेम्प्ट करो जाके 30 मिनट में क्या आप 20 25 कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हो। धीरे धीरे आप प्रैक्टिस करोगे तब एग्जाम तक जाके आप कहीं 30 मिनट में 30 या 35 या 40 क्वेश्चन कहीं अटेम्प्ट कर पाओगे, ठीक है। सो ये है आपका स्टेज फर्स्ट आपका जीडी का। अब आता है यांत्रिक, तो यांत्रिक भी बहुत ईजी है, समझ लो। यहाँ पे आपका 3 पोस्ट हैं, इलेक्ट्रिकल की, इलेक्ट्रॉनिक्स की और मैकेनिकल की। स्टेज फर्स्ट सब में रहेगा, तो इलेक्ट्रिकल के लिए आपको स्टेज फर्स्ट के साथ थर्ड मिलेगा और इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए फर्स्ट के साथ फोर्थ और मैकेनिकल के लिए फर्स्ट के साथ फिफ्थ, ठीक है। यहाँ पे आपकी पासिंग मार्क्स दी हुई है और हर सेक्शन में पास होना ये भी यहाँ पे लिखा जरूरी है। सो जो सेक्शन फर्स्ट है वही रहेगा आपको जो डीबी का था, बिल्कुल सेम टू सेम। अब जो सेक्शन थर्ड है तो इसमें आपके इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से 50 क्वेश्चन होंगे जो कि आपको 30 मिनट में करने होंगे, ठीक है। फोर्थ नंबर है आपका, उसमें आपके इलेक्ट्रॉनिक्स से होंगे 50 क्वेश्चन 30 मिनट में और यहाँ पे मैकेनिकल इंजीनियरिंग से आपके 50 क्वेश्चन 30 मिनट में। सो ये है आपका यांत्रिक का सिलेक्शन प्रोसीजर आपके स्टेज वन का। सो होप ये चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। निगेटिव मार्किंग नहीं है। कट ऑफ जब एग्ज़ाम होगा उसके बाद ही हम बताएंगे आपको कि कितनी जा सकती है कट ऑफ। बाकी आप मैक्सिमम से मैक्सिमम कोशिश करिए कि जितने ज़्यादा से ज़्यादा आप तैयारी कर पाओ कर पाओ। देखो जितना ज़्यादा आप ऑनलाइन प्रैक्टिस लगाओगे, ऑनलाइन आपका एग्जाम होगा, आप जीडी का खेल सारा है, आप प्रैक्टिस कितना करते हो, आप 30 मिनट में 50 में से कितने क्वेश्चन करके आते हो, वही सारा खेल है, है ना। तो यही मैंने आपको बताना था। होप ये वीडियो आपको समझ आ गई होगी, सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। ज़्यादा बड़ी भी वीडियो नहीं हुई, छोटी सी वीडियो में है। और डिस्क्रिप्शन पे आपको Telegram चैनल का लिंक मिल जाएगा, वो जरूर ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे सारी चीज़ें मैं आपको बताऊँगा। परीक्षा ऐप की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। परीक्षा ऐप पे जो भी टेस्ट सीरीज हैं आपके सितंबर स्पेशल एग्जाम के लॉन्च करी गई हैं, वो ज़रूर लगाओ और आप स्कोर जो है उसका स्क्रीनशॉट मुझे इंस्टाग्राम पे भेजना, ठीक है। मिलते हैं इस वीडियो में, टेक केयर, बाय गाइस।